जैसे कि भारत को पहले से ही अंदेशा था कि भारत के लिए nsg की Entry में रोड़ा अटकाने के लिए चीन जरूर कुछ ना कुछ करेगा और जिसके चलते भारत पहले से ही मुस्तैद हो गया है। लेकिन चीन ने अपना रंग nsg की बैठक होने से पहले ही दिखाना शुरू कर दिया है और भारत को एक तरह से सीधे सीधे संदेश भी दिया है कि भारत के nsg में Entry के खिलाफ कुछ भी करेगा। nsg में भारत के प्रवेश का समर्थन करने से एक बार फिर इनकार करने वाले चीन ने आज कहा कि nsg में सदस्यता के लिए भारत की दावेदारी नई परिस्थितियों में और अधिक जटिल हो गई है। चीन का कहना है कि एन पी टी पर हस्ताक्षर न करने वाले सभी देशों के लिए एक समान नियम लागू होना चाहिए। चीन अड़तालीस देशों वाले समूह में भारत की सदस्यता को रोकता रहा है। ये समूह परमाणु वाणिज्य का नियंत्रक समूह है। अधिकतर सदस्य देशों का समर्थन होने के बावजूद चीन भारत के सदस्य बनने का विरोध करता रहा है। नए सदस्यों के प्रवेश के बारे में समूह आम सहमति की प्रक्रिया अपनाता है। चीन के सहायक विदेश मंत्री ली हुई लेई ने यहां संवाददाता सम्मेलन में कहा, nsg की बात की जाए तो ये नई परिस्थितियों में एक नया मुद्दा है और ये पहले की तुलना में कहीं अधिक जटिल है। हालांकि उन्होंने ये नहीं बताया कि नई परिस्थितियां और जटिलताएं क्या हैं। उन्होंने कहा कि चीन गैर पक्षपाती और सार्वभौमिक तरीके से लागू किए जा सकने वाले ऐसे उपाय के लिए nsg को बढ़ावा देता है जो nsg के सभी सदस्यों पर लागू हो। आपको बता दें कि चीन का साउथ चीन सागर विवाद के चलते भारत से पहले से ही विवाद था और उसके बाद चीन ने भारत को अपनी ड्रीम प्रोजेक्ट O B O R में अपना सबसे बड़ा दुश्मन मान लिया है, जिसके चलते भारत को पहले ही अंदेशा था कि चीन ऐसा जरूर कुछ करेगा। हालांकि इस बार nsg में Entry को लेकर भारत को रूस से काफी उम्मीदें हैं। टीम Indilinks।